बढ़ते हुए प्रदूषण को देखते हुए सेंट्रल गवर्नमेंट का बड़ा फैसला। उन्होंने कहा कि अगले साल से केवल बी एस सिक्स वाहन उपलब्ध होंगे। पर्यावरण मंत्री जावड़ेकर ने सोमवार को कहा कि अगले साल से केवल बी एस सिक्स वाहन उपलब्ध होंगे। उन्होंने कहा कि अभी देश के अंदर बीस बाईस प्रतिशत प्रदूषण इन वाहनों के कारण होता है। उन्होंने ट्वीट किया कि दिल्ली में बी एस सिक्स ईंधन शुरू किया गया है। अगले साल से उपलब्ध होने वाले बी एस सिक्स ईंधन के अनुकूल होगा। पेरिफेरल्स का महज एक छोटा सा हिस्सा बनना शेष रह गया है और जो बाईपास बीस वर्षों में नहीं बन पाया था वह पूरा हो गया है। आज करीबन साठ हजार ट्रक जिनका दिल्ली में कोई काम नहीं रहता है, अब दिल्ली में प्रवेश नहीं करते हैं। मंत्री ने कहा कि प्रदूषण की समस्या सिर्फ दिल्ली में नहीं है बल्कि दुनिया के कई हिस्सों में भी है। मंत्री ने कहा कि प्रदूषण से लड़ना रोज का काम है, लेकिन इससे जहां देश के अंदर पूरा पर्यावरण खराब होता जा रहा है, वहीं पे वाहनों को बदलने से क्या देश के अंदर परिवर्तन आ पाएगा? पॉल्यूशन कम होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन पर्यावरण के लिए क्या ज़रूरी नहीं है कि पौधों का सही जगह पे लगा होना? रोड के किनारे भी बहुत सारे पौधे आज भी उनको पानी खाद नहीं मिल पाता है, जिसके ऊपर सरकार का बिल्कुल भी ध्यान नहीं जाता है। कहीं ज़्यादा ज़रूरी है कि पहले पौधों का पर्यावरण के प्रति लोगों के अंदर जागरूकता देनी चाहिए और अपने वाहनों को सही रखना चाहिए। इस दिशा में भी काम होना चाहिए।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।